लास्ट जो वीडियो बनाया था उसको अच्छा खासा रिस्पांस दिया आप लोगों ने और बस छोटी सी एक मेरी गुजारिश है कि आप में से 90 परसेंट लोग वीडियो देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे, बेल आइकन को प्रेस नहीं कर रहे और वीडियो को लाइक नहीं कर रहे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि वीडियो को लाइक और शेयर नहीं कर रहे आप लोग। लाइक और शेयर नहीं करेंगे ना तो फिर थोड़ा मज़ेदारी सी नहीं आती कि यार वीडियो बनाया, कम से कम अच्छी लगे तो लाइक करो, नहीं लगे डिसलाइक करो, समझ में आए तो कमेंट करो, नहीं आए तो भी कमेंट करो, बताओ कहाँ गलती कर रहा हूँ। थोड़ा सा आप लोगों से जब बातचीत होती है, आपसे रिलेट होता हूँ तो ऐसा लगता है कि अपनी फैमिली से बात कर रहा हूँ और आप मेरी फैमिली हो। आज हम लोग 8.5 से ऊपर हम निकल चुके हैं, वन मिलियन की तरफ हम अग्रसर हैं। तो आपसे बस इतनी सी इल्तजा रहती है, रिक्वेस्ट रहती है कि इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, कमेंट करिएगा। और आज जो मैं सिखाऊंगा वो आपको बहुत बड़े बड़े पेड कोर्सेज में सीखने को मिलता है, लेकिन मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिखा रहा हूँ। तो बस इतनी सी गुजारिश रहेगी। साथ साथ जो भी मेरे नंबर्स हैं, लास्ट मैंने एक कमेंट पढ़ा था कि आपका खुद का नंबर ख़राब है, तो मैं नंबर आपको बता देता हूँ कि मेरा नंबर है nine four double one eight four eight five zero eight, ठीक है। तो ये नंबर में कुछ कमियां हैं और इसलिए मैंने इसका जो इस्तेमाल है मैं किस तरह से करता हूँ, ये आने वाले रेमेडियल जब वीडियोज़ आएंगे तो मैं बताऊँगा कि एक जो नंबर अच्छा नहीं होता या जिसमें कुछ ऐसे नंबर्स होते हैं जो आपको ज़्यादा सक्सेस नहीं देते, उसको आप किस तरह से यूज़ करते हैं और एक ख़राब नंबर को भी आप अच्छा कैसे बनाते हैं, ये आने वाले दिनों बताऊंगा। इसके लिए कुछ रेमेडीज़ होती हैं, तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। और मैं आपसे एक बात ही कहूँगा कि जो मेरे नंबर्स हैं और अलग नंबर्स हैं वो मैं किस तरह से यूज़ कर रहा हूँ वो मैं जानता हूँ। आप को देखने में लग सकता है कि इनका खुद का नंबर ख़राब है, लेकिन मैं जानता हूँ कि मैं इस नंबर को किस तरह से आइडियली बना चुका हूँ और इसका यूज़ कर रहा हूँ। आने वाले दिनों में बताऊँगा, एक्साइटिंग फील करेगा। तो आज हम बात करने वाले हैं कॉम्बिनेशंस के बारे में। तो बुरा मत मानना दोस्त, जो बात है वो मैंने आपको बता दी। और लास्ट टाइम मैंने अपने नंबर को एक्सप्लेन भी किया था कि किस तरह से ये नंबर मुझे अब बेनिफिट करता है जो पहले नहीं करता था। तो आज हम बात करने वाले हैं कुछ कॉम्बिनेशंस की, जैसे 11 हो गया, 12 हो गया, 13 हो गया, 14 हो गया। आ, इस सारे कॉम्बिनेशंस के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे 11 नंबर की। अगर मोबाइल में कहीं पर भी 11 आता है, लास्ट में आता है, बीच में आता है, यहाँ पर ये बात मैटर नहीं करती है, तो इसका क्या मीनिंग आपको देखने को मिलता है। मैं अगेन कहूँगा कि वीडियो को कहीं पर स्किप मत करना, अगर कहीं पर भी स्किप करा तो आपको प्रॉब्लम आएगी। देखिए, अगर आपका नंबर वन वन पे आता है तो आप के पर्सनल लाइफ में कुछ अप एंड डाउन्स आपको देखने को मिलते हैं और आप जो लोग होते हैं वो आपकी जो एक तरीके से फैमिली लाइफ होती है उसको इतनी तरजीह नहीं देते। तरजीह देते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं देते, लेकिन आप अपने कैरियर के प्रति बहुत ज़्यादा सजग होते हैं। और इनके पास बहुत कम ऐसे फ्रेंड्स होते हैं, बहुत फ्यू फ्रेंड्स होते हैं जिनके साथ ये बैठते हैं, बात करते हैं। और वो जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है, लोग बड़े होते चले जाते हैं, तो वो फ्रेंड्स भी उनसे कम्युनिकेशन भी कम हो जाती है। क्योंकि वन वन का जो सिचुएशन है वो ये है कि कम बोलते हैं, कम कॉल्स आती हैं, टू द पॉइंट बोलते हैं, जितना पूछोगे उतना जवाब दे देंगे। इनके पास अपने पास से आ, बहुत ज़्यादा बातें मिलाने वाली बातें इनके पास नहीं होती हैं। ये लोग प्रैक्टिकल सोच के साथ चलने वाले लोग होते हैं। तो अगर आप इसे रिलेट कर रहे हैं तो मेरे को ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और आइडियली ये नंबर्स जो हैं, अगर आप किसी अधिकारी रैंक पर हैं या किसी ऐसे रैंक पर हैं जहाँ पर आप ज़्यादा कम्युनिकेट नहीं कर सकते या जहाँ पर आप राज को छुपाना चाहते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा लूपहोल्स आप देना नहीं चाहते, क्योंकि भले ही आप कितने बोलने वाले हैं लेकिन नंबर्स का इम्पैक्ट आपके ऊपर आ जाता है, तो आप ऐसे नंबर को रख सकते हैं अपने पास जहाँ पर आपको बिल्कुल टू द पॉइंट बात करनी है। हालांकि ऐसे नंबर्स आपको मिलते हैं कंपनी की तरफ से। कंपनी की तरफ से कुछ नंबर्स आपने देखे होंगे कि जो आपको दिए जाते हैं, अगर वो कंपनी थोड़ी सी भी आ, इन चीज़ों में बिलीफ रखती है तो आपको ऐसे नंबर देगी जिसमें आप टू द पॉइंट बात करेंगे, ज़्यादा लंबी लंबी बातें नहीं करेंगे जिससे उनका बिल ना बढ़े। ये चीज़ें होती हैं। अब बात करते हैं दूसरे नंबर की, आ, जो कि है बारह, या हम कह सकते हैं टू और वन। ये जो आप साइड में देख रहे हैं ना, one two three four five six seven eight, ये हर नंबर हर प्लानट को यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है। और ये आपने अब इसके आगे मैंने लिख दिया है कि क्या क्या इसका <clears throat> जो इनिशियल स्टेज होती है <clears throat> वो क्या होती है। तो बारह नंबर हो या टू और वन का यहाँ पर कॉम्बिनेशन हो, यह आपको क्या बताता है। देखिए, ऐसे जो लोग होते हैं या ऐसी जो महिलाएं होती हैं वो ट्रेडिशन को फॉलो करने वाली होती हैं, और ऐसे जो लोग होते हैं उनका ग्रेट इंटरेस्ट होता है कि वो अच्छी नौकरियां पाएं और जो सरकारी नौकरी प्रेफरेंसबल ये रखते हैं कि कोशिश करते हैं कि सरकारी नौकरी की तरफ जाएं। और ये जो लोग होते हैं अपने पेरेंट्स के बहुत क्लोज़ होते हैं, साथ साथ इनकी नॉलेज बहुत अच्छी होती है और इनको हम ये कह सकते हैं कि ये लोग फैमिली ओरिएंटेड होते हैं, पॉजिटिव माइंड के होते हैं और सेल्फ कॉन्फिडेंस की कई बार इन्हें मैंने देखा है कि कमी होती है, क्योंकि ये लोग जो भी चीज़ें करते हैं उसमें फैमिली को फर्स्ट रखते हैं। इसकी वजह से प्रोफेशनल लाइफ में कुछ बड़े डिसीजंस को लेने में कई बार दिक्कत होती है और कई बार ऐसा होता है कि कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आई लेकिन ये घर में रहना पसंद करते हैं, घर वालों के साथ रहना पसंद कर रहे हैं, तो थोड़ा सा इनको डायलमा इस बात का हो जाता है कि ये आ, मतलब जाएं नहीं जाएं, जाएं नहीं जाएं, उस चक्कर में कई बार अपॉर्चुनिटी का लॉस भी हो जाता है। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग रिलेट कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। इसके बाद एक नंबर आता है वन और थ्री या थ्री और वन। ये जो नंबर होता है ये क्या कहता है? देखिए, ऐसे जो नंबर होते हैं आ, इसमें एक प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है कि आ, कई लोग तेरह नंबर को अच्छा नहीं मानते और थ्री और वन को भी वो कहते हैं कि अवॉइड करें। इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि ऐसे जो लोग होते हैं या ऐसे जो महिलाएँ होती हैं, लड़कियाँ होती हैं, लेडीज़ होती हैं, उनके पिताजी के साथ रिलेशंस में कुछ प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। और थोड़ा सा ये देखने को मिलता है कि कर्म बेस्ड ये नंबर होता है, ज़्यादा स्पिरिचुअल हम नहीं मानते इस नंबर को। और ये ईगो का प्रॉब्लम भी लेकर आता है। ऐसे लोगों के डिज़ायर्स बहुत बड़े होते हैं और बस इनके साथ अच्छी बात ये होती है कि इनकी जो फैमिली लाइफ है उसमें अप एंड डाउन देखने को ज़रूर मिलते हैं, लेकिन इनकी प्रोफेशनल लाइफ में अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो यहाँ पर मिल सकती हैं। ये जो नंबर है थर्टी वन या वन थ्री आपको हायर लेवल की जॉब्स भी अपॉर्चुनिटी दे सकता है। तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो इनिशियल स्टेज पर आप इसे ले सकते हैं। और अगर आपको किसी मोड़ पर आके लगे कि अब पिताजी के साथ रिलेशंस प्रॉब्लम आ रहे हैं, कलह हो रही है घर में, कुछ इस तरह की दिक्कतें अगर आपको हो रही हैं तो आप ये फिर चेक कर लें, तो उसमें रेमेडी कर सकते हैं। ऐसी बात नहीं है। रेमेडी थोड़ी सी बता देता हूँ कि अगर पिताजी के साथ ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम्स हो रही हैं तो सूर्य को जल दीजिए। और अगर आपके पास ये नंबर है वन थ्री या थ्री वन आपके मोबाइल में है और आप ऐसा देखते हैं कि पिता तुल्य लोगों के साथ या पिताजी के साथ कुछ इश्यूज़ हो रहे हैं, तो सूर्य को बलवान बनाइए, सूर्य को उपाय करिए, बहुत अच्छा लाभ होगा। आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो गायत्री मंत्र का जाप करिए, उससे भी आपको लाभ हो जाता है। और ये जो चीज़ें होती हैं ये और भी चीज़ों के ऊपर डिफाइन करती हैं कि आ, किस तरह से, देखिए होता क्या है इस नंबर्स के साथ वन थ्री और थ्री वन के साथ कि जब आदमी एक मुकाम पे पहुंच जाता है तो उसके अंदर एक पैटर्न फॉलो करने की आदत आ जाती है। वो पैटर्न को फॉलो करता है, स्ट्रक्चर वे में फॉलो करता है। और अगर उसके कोई स्ट्रक्चर को बिगाड़ने की कोशिश करता है, चाहे वो उसका फादर ही क्यों ना हो, तो वहाँ पर ईगो क्लैशेस हो जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम्स होती हैं। और इनमें क्या होता है, जनरेशन गैप्स की प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती हैं। जब ये व्यक्ति थोड़े से हाई लेवल पे होते हैं तो ये अपने से नीचे वालों को थोड़ा बहुत अंडर एस्टिमेट कई बार कर जाते हैं। तो ये चीज़ इनके साथ रहती है। इसके साथ आता, उसके बाद आता है, इसके बाद आता है फोर फोर्टीन और फोर वन। तो अगला नंबर आता है हमारा फोर्टीन या फोर्टी वन। वीडियो को लाइक आपने ज़रूर करना है, सब्सक्राइब भी आपने करना है और शेयर करना है, और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना है कि कितना रिलेटेबल ये चीज़ आपको लगी। और यार फोर नंबर को भी लोग, फोर्टी नंबर को भी कुछ लोग कहते हैं कि अवॉइड करना चाहिए। अब क्यों कहते हैं? ये नंबर जो है ना, ये पॉलिटिकल चीज़ों के लिए बहुत अच्छा होता है। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं, ऐसी महिलाएं जो होती हैं, वो ड्यूल फेस्ड होती हैं और इनको भी थोड़े बहुत ईगो क्लैशेस पापा के साथ आते हैं। और बिज़नेस वाले लोग जो होते हैं, उनमें ये ठीक ठाक परफॉर्म कर लेता है, लेकिन ये नंबर ऐसा है जो कंसिस्टेंट कंसिस्टेंट बेसिस पे मतलब लगातार इसको मोटिवेशन चाहिए। प्लस ये नंबर ऐसा है कि अगर है आपके पास और इसी को आपने आगे चलाना है, आपको मिला है, तो ये नंबर ऐसा रहता है कि मतलब आपको अवेयरनेस चाहिए कि मार्केट में क्या हो रहा है, मेरा पड़ोसी क्या कर रहा है, मेरा पॉलिटिक्स में अगर मैं हूँ तो मेरे आजू बाजू के दल क्या कर रहे हैं, तब ये परफॉर्म अच्छा करता है। अगर आप जागरूक नहीं रहेंगे तो ये आपको नेगेटिव रिजल्ट देगा। रिलेशनशिप्स में ये प्रॉब्लम देता है और थोड़ा सा स्ट्रेस और फियर देता है। तो अगर आपके पास ये नंबर है तो ये प्रॉब्लम्स आपके साथ आ सकती हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर केस में आए, कुछ अलग केसेस भी होते हैं जिनमें आपको ये प्रॉब्लम्स नहीं आती हैं, लेकिन मैक्सिमम लोगों को ये प्रॉब्लम आती है कि एक तो स्ट्रेस थोड़ा सा बढ़ा रहता है, साथ साथ पा, पापा के साथ रहता है, और ऐसे लोग जो होते हैं वो किसी आपके मुंह पे कुछ होते हैं और किसी और के मुंह पे कुछ होते हैं, ये एक चीज़ रहती है। मतलब वो फ्रीक्वेंटली अपनी बातों को चेंज करने वाले होते हैं। तभी मैं बोल रहा हूँ कि ऐसे जो ऐसा नंबर अगर आपके पास है तो आप पॉलिटिक्स में ट्राई करो, आपको ज़्यादा लाभ हो जाएगा, या आप डिप्लोमेट बन जाओ, या आप कुछ ऐसे जगह पर चले जाओ जहाँ पर आपको मीडिएटर का काम करना है, मतलब अधिकारियों के साथ भी रहना है और कोलीग्स के साथ भी रहना है, तो वहाँ मीडिएटर्स में ये काम कर जाते हैं, क्योंकि पॉलिटिशियन में ही भी लगभग लगभग यही काम करते हैं। अब एक अच्छा नंबर आता है यहाँ पर पंद्रह या इक्यावन, ये नंबर बहुत अच्छा होता है। ये एक तरीके से सन और बुध एक साथ आ जाते हैं तो ये आदमी को हैप्पी भी रखते हैं, मान सम्मान भी दिलाता है आपको, साथ साथ आपका सबसे बड़ा इसमें यूएसपी होता है, यानी कि यूनिकनेस होता है कि ऐसे व्यक्ति जो होते हैं वो अपनी अपने पैसों पर ही ऐश करते हैं, मतलब वो सेल्फ अर्निंग पर उनका विश्वास होता है, और ये लोग डिटेल में जाकर काम करते हैं, लग्जरी को कमाते हैं, बुद्धि के बल पर धन कमाते हैं, साथ साथ बिजनेस में अच्छा करते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये क्लेवर किस्म के लोग होते हैं। 51 जो नंबर है और 15 जो नंबर है और एक नंबर और है 24, ये नंबर्स बहुत अच्छे हैं। तो आप मान के चलिए कि ये नंबर्स अगर आपके मोबाइल में आ रहे हैं तो ये आपको अच्छी उन्नति देंगे और आपको बिजनेस में भी अच्छा कराएंगे। और ऐसा व्यक्ति जो होता है वो सेल्फ मेड होता है, वो ज़्यादा किसी को भी रिलाई नहीं करता और अपने आगे ही बढ़ता रहता है। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले फिर से वही बोलूँगा कि आप वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अब बात आती है 16 की और 61 की। तो 16 नंबर क्या है कि आ, इसमें क्या होता है कि रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आती हैं, ख़ास तौर से अगर आप बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड हैं तो भी प्रॉब्लम्स आएंगी, अगर आप मैरिड लाइफ में हैं तो या तो बीमार रहेगा आपका पति या पत्नी, या हेल्थ इश्यूज़ रहेंगे, या रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेंगी।
आ, ये लोग आ, जो है पर्सनल लाइफ के लिए ये नंबर्स अच्छे नहीं होते, प्रोफेशनल लाइफ में अच्छे होते हैं। एचआर लेवल पर अगर आप जाओ तो आप उन्हें गाइड कर सकते हो। ऐसे जो लोग होते हैं उनका स्पिरिचुअल लाइफ जो होती है वो ठीक होती है। बट मैं अगेन यही बोलूँगा कि इसमें प्रॉब्लम्स रहती हैं नंबर्स में। तो अगर आपके पास वन और सिक्स हैं तो सिक्स या वन है तो आप एक बार चेक करके मेरे को बताइएगा कि आपके जो पति हैं या पत्नी हैं उन्हें किसी को हेल्थ इश्यूज़ तो नहीं है या रिलेशनशिप में कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं चल रही है। ये थोड़ा सा आप मुझे चेक करके बताइएगा क्योंकि ये मैक्सिमम टाइम में मैंने देखा है। दूसरा नंबर आता है वन और सेवन या सेवन और वन। अब ये जो नंबर है, ये नंबर स्लो एंड स्टडी की तरह से जाता है। आप अगर आपके पास ये नंबर्स हैं तो ये नंबर ऐसा है कि आपको धीरे धीरे प्रोग्रेस कराएगा। ऐसे जो लोग होते हैं उनको अपने से प्यार बहुत होता है। ऐसे जो लोग होते हैं उनको हर टाइम कोई ना कोई चाहिए जो उन्हें गाइड करता रहे। उनके पास अपनी शक्तियाँ होती हैं लेकिन फिर भी उन शक्तियों पर विश्वास नहीं करते, सेल्फ मेड डिसीजंस लेने में हिचकिचाते हैं। और ऐसे लोग कई बार ऐसा देखा जाता है कि मैनिपुलेट हो जाते हैं लोगों से, मतलब लोगों के इन्फ्लुएंस में ज़्यादा आते हैं क्योंकि इनको लगता है कि मेरे से अच्छा ये सामने वाला देख रहा है, तो ये प्रॉब्लम आती है इनके साथ। और कई बार ऐसा देखा जाता है कि ये मेन स्ट्रीम्स में पहुंच कर, मतलब ऊंचाइयों पर पहुंच कर मैंने देखा है कि पॉइंटलेस हो जाते हैं, मतलब नर्वस जल्दी हो जाते हैं। ये चीज़ इनकी देखी जाती है। स्पिरिचुअल होते हैं, भगवान में इनकी पूरी आस्था होती है और इस वजह से ये बीच का रास्ता निकाल लेते हैं। लेकिन फिर भी आ, मैं कहूँगा कि ये अगर आपके पास है ये तो देख लीजिए, बहुत अच्छा भी नहीं कह सकते और बहुत बुरा भी नहीं कह सकते इसको, क्योंकि रिलाय होना कोई बुरी बात नहीं है। अब दूसरा नंबर आता है जिसको लोग अवॉइड करते हैं और करना भी चाहिए, एट वन वन एट। ये शनि, सूर्य और शनि का एक कॉम्बिनेशन है और ऐसे जो लोग होते हैं वो डिसिप्लिन नहीं होता उनके लाइफ में और एटीट्यूड काफ़ी रहता है और जो है इसकी वजह से जो कॉन्फिडेंस होता है वो इफेक्टेड रहता है। और इसमें क्या होता है कि जो व्यक्ति है वो दो फोर्सेस में रहता है, लीडरशिप की क्वालिटी लेकर चलती है, वहीं आराम पसंदी उसको लेकर चलती है। और साथ साथ ये लोग क्या करते हैं, इजी चीज़ों को फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि बस चीज़ इजी हो जाए। और मतलब इनका काम ये होता है बस जो काम मिला है ख़त्म कर दो, उसकी प्रॉपर रिसर्च मत करो और चैलेंज मत लो। अगर कोई चैलेंज आता है तो ये या तो पहले हाथ में उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे और करेंगे तो कोई शॉर्टकट तरीका निकालेंगे और निकल जाएंगे। इनके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि इनको ईगो का प्रॉब्लम बहुत जल्दी होता है, ये एक्सक्यूज़ेस देना स्टार्ट कर देते हैं, गलती नहीं मानते। ये एक सबसे बड़ी इनके साथ प्रॉब्लम होती है। और ये हमेशा ऐसी जॉब्स की तलाश में रहते हैं जो थोड़ी इजी गोइंग हो। तो ये कह सकते हैं हम लोग कि ऐसे जो लोग हैं उनको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए इन चीज़ों का कि वो जब तक वो चीज़ों को नहीं जाएंगे करेंगे तो सक्सेस जो है वो नहीं मिलेगी। सो, ये कुछ मैंने बताए, अभी आपको एक और बताता हूँ, वन और नाइन और नाइन्टी वन। वन और नाइन यानी कि सन और आ, हमारे मार्स यानी सूर्य और मंगल जो है साथ हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि सडन चेंजेस लाइफ में आने को देखने को मिलते हैं, कभी अप एंड डाउन सडन आते हैं एकदम से, लाइफ स्मूथ चल रही होगी एकदम से सडन नीचे ऊपर नीचे हो जाएगा। आ, लेकिन इनके पास सबसे अच्छी बात ये होती है कि एक प्रॉपर गुड एटीट्यूड इनके पास होता है और ये लाइफ के प्रति एक बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ आगे बढ़ते हैं और जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं उसको निडर होके करेज के साथ करते हैं। और इनके में एक अच्छी चीज़ होती है कि ये गुड डिसीजन लेने वाले होते हैं, स्पॉन्टेनियस डिसीजन लेने वाले होते हैं और ये टीम वर्क में बिलीव करते हैं। प्रॉब्लम्स क्या आती हैं, इनका टेम्परामेंट जो होता है वो थोड़ा हाई लेवल का होता है, साथ साथ इनको थोड़ा बचना चाहिए आर्गूमेंट से, इनके आर्गूमेंट्स हो जाते हैं और कई बार जब ये डिसीजन लेते हैं तो थोड़े डोमिनेट किस्म के ये हो जाते हैं। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं। आ, मैं बोलूँगा कि वन एट आप देख लो, आप वन सिक्स को अवॉइड कर लो, आप वन फोर को भी अवॉइड कर सकते हो और चाहो तो वन थ्री को भी अवॉइड कर सकते हो। बाकी जो हैं वो ठीक है, वन सिक्स बहुत अच्छा है, आप वन सिक्स सॉरी वन सिक्स नहीं वन सेवन भी ठीक है, वन नाइन आप रख सकते हो अपने पास, आप चाहो तो वन टू भी आप रख सकते हो, वन वन भी रख सकते हो, आ, और वन फाइव सबसे अच्छा लगता है मुझे, फिफ्टी वन और वन फाइव आप रख सकते हो। बाकी देखो ये जनरल प्रिडिक्शंस थे। आ, मैं कोशिश आप कोशिश करो कि अपने मूलांक और भाग्यांक के अनुसार अपने कॉम्बिनेशंस को आप बनाओ तो बेहतर रहेगा। ये जो मैंने आपको बताया है ये एक तरीके से मैंने आपको एक जनरल प्रिडिक्शन दिया है जिसमें आप सामने वाले के नंबर को देखकर ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि क्या है क्या नहीं है। अच्छा, मैं एक होमवर्क आपको देना चाह रहा हूँ कि मान लीजिए मैंने आपको दिया वन थ्री और मैंने आपको दिया नाइन वन, तो आप इसका मेरे को थोड़ा सा कमेंट करके बताना कि अगर किसी के मोबाइल में ये फ्रीक्वेंसी आ रही है वन थ्री नाइन वन तो इसका क्या मीनिंग बैठेगा और वो क्या वो व्यक्ति किस तरीके का होगा। ये नेक्स्ट वीडियो तक मुझे पास आ जाना चाहिए और किसी एक का मैं कमेंट सेलेक्ट करूँगा और मैं बताऊँगा कि उन्होंने सही जवाब दिया है या नहीं दिया है। तो ये अब आपके ऊपर है, प्लीज़ आप मेरे को बताइएगा। और आप चाहें तो आप एक एक करके भी बता सकते हैं कि एक का क्या मीनिंग है, तीन का क्या मीनिंग है, नाइन का क्या मीनिंग है। आपको मैं हिंट दे रहा हूँ किस तरह से करना। आप सबका निकाल लेना और निकालने के बाद अच्छा सा कमेंट करना, जिसका कमेंट अच्छा होगा लूँगा। इसको एनालिसिस करना कि एक व्यक्ति में जो वन आ रहा है तो क्या मीनिंग आएगा, क्या लीडरशिप क्वालिटी होगी या ईगो की प्रॉब्लम होगी, क्या प्रॉब्लम होगी। कम बोलेगा, तीन है तो क्या पॉजिटिव रहेगा, या वन और नाइन और वन है। मैंने आपको वन और नाइन भी बताया है और वन और थ्री भी बताया है। आप थोड़ा सा इसको करो और दोनों को मैच करो और मेरे को कमेंट करके बताना। ये आपके लिए थोड़ा सा एक ट्रिकी क्वेश्चन है, मैं भी तो जानूँ कि आप सीख रहे हो कि नहीं सीख रहे हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, साथ साथ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुलाकात होगी नई वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय श्री राम।